कैलाश मान सरोवर मुक्ती महा संकल्प जन जागरण यात्रा का द्वारका में संध्यास सिंग ने भवी स्वागत किया साथ ही बड़ा संदिश दिया भारत तिबद समन्वै संग द्वारा 19 मैं से गोरकपुर के गोरक्षनाद पीट से कैलाश मानसरवर मुक्ती माहसंकल पिजन जागरन यात्रा शुरू होकर उत्तर प्रदेश की संत कबिरनगर वस्तिया योध्या 12 बंकी लखनव उन्नाव कानपूर आग्रा मतोरा व्रंदाव कोसी कला गुरुग्राम होते हुए 23 मैं को दिल्ली के द्वार का पहुचे द्वार का में यात्रा सयोजक दिले प्रांत रविकांच शर्मा प्रांत अध्यक्ष प्रेमिला मलिक राश्वी महमंत्रे संध्या सिंग पारुल गुपता और दिल्ली के सभी पदाधिकारियों द लगा इसके बाद महीला मंडली द्वारा सिध्धिविनायक मंदिर में खिर्तन भजन अवम जन जागरान यात्रियों समस्त्र भक्तों का दिल्प किया गया उतरप्रदेश भवन में ही जन्र जागरन यात्रियों के भोजन एवम विश्राम संध निकाला हुआ है ये हमारे सेश नेतित्र का निड़े रहा कि एक जन जागण यात्रा के माध्धम से भारत के पूरे लोगों को बगवान भोले नाथ के प्रति जागित किया जाए बगवान भोले नाथ का मूल निवास अस्थान कहलास मांसरूर दुष्ट चीन के कबजे में है उसे मुक्त कराने के लिए हम लोग महा संकल्प कराते हुए गोरखनाग मंदिर से यात्रा निकरकर संकवी नगर, बस्ती, अयोध्या, लखनव, उन्नाव, कानपूर, आगरा, मतुरा होते हुए आज दिल्ली पहुचिये तिरे यह पुरा यात्रा गजप्रस्त, मेरट, सारानपूर, मुझपःपूर, द्यारा दोनों होते हुए है द्वार में समाप्त होगी तिर्बत समन्वे संग द्वारा एक बहुत ही अच्छी यात्रा जो हमारी गौरकूर से शुरू होके और दिल्ली प्रांथ में पहुची है, आज हमने उनका बहुत-बहुत आभार वेक्थ किया है इस जन्जागरण यात्रा का जो संदेश देने का विशह है वो वैस्वी किस्तर का है चीन ने जिस तरीके से तिब्बत पर अधिकार कबजा कर रखा है और ना सिर्प अधिकार कबजा कर रखा है सनातनी जितने भी भाई वेहन हैं भारत में उन सब के उपर 21 वी सदी का आदूने की जजी अटेक्स लगाने का काम चीन कर रहा है इस चीन के इस कुछित परियास के विरोध में सनातनियों को जन्जागरण करने के लिए यह यात्रा है कि मुटी उसके लिए लोगों तक कैसे पहुचा जाये इसकी लिए जो राष्टि कारकारणी के लोग हैं उन्हों ने यात्रा नीका लिया और हम सब लोगों सब मिलके यात्रा को हम बना रहे हैं कि चलो ये यात्रा लोगों तक किसी भी तरह से लोगों को ये पता चल पाए कि हमारे कहलास मांसरोवर हमारे भोलेना जी का मूल इस्तान कहलास परवद पर है और वो चीन के कबजे में तो हमें किस तरह से चीन को कमजोर करना हैं तो यह लोगों तक यह बात पहुचानी है। NBCN News के लिए दिली से ब्रिजेश कुमार की रिपोर्ट.